So hello guys, welcome to toxic Marvel YouTube channel. तो आज हम बात करेंगे मल्टीवर्स ऑफ मैडनेस के लेगो सेट में स्पाइडरमैन क्या कर रहा है और ये स्पाइडरमैन है कौन सा। तो चलिए शुरू करते हैं टॉम हॉलैंड वाले स्पाइडरमैन से। तो टॉम हॉलैंड वाले स्पाइडरमैन के आने के चांस काफी ज्यादा कम है, क्योंकि टॉम हॉलैंड ने अभी एक इंटरव्यू में बोला है कि मुझे भी स्पाइडरमैन के कैरेक्टर से थोड़ा ब्रेक चाहिए और उन्हें मिला भी। तो ये टॉम हॉलैंड तो नहीं हो सकता, पर मार्वल का कोई भरोसा नहीं है, वो कुछ भी कर सकता है। तो अब बात करते हैं एंड्रू गारफील्ड वाले स्पाइडरमैन की, यानी कि द अमेजिंग स्पाइडरमैन की। तो ये पॉसिबल है क्योंकि एंड्रू वाला स्पाइडरमैन जब पहली बार एमसीयू के मेन यूनिवर्स में आया था तो उसने बोला था कि मैजिक रियली here to, जिसका मतलब यहाँ भी जादू होता है। इसका मतलब ये हुआ कि एंड्रो के यूनिवर्स में भी जादू है, पर हमने दोनों मूवी देखी है, उसमें तो ऐसा कुछ भी नहीं दिखाया। तो शायद वो किसी आम जादू की बात कर रहा होगा या फिर उसके यूनिवर्स में भी कोई डॉक्टर स्ट्रेंज एग्जिस्ट करता होगा। तो छोड़ो, तो अब आते हैं तीसरे स्पाइडरमैन पर, यानी कि टॉमी मैगवायर वाले स्पाइडरमैन पर, जिसके सबसे ज्यादा चांस है मल्टीवर्स ऑफ मैडनेस में आने के, क्योंकि टॉमी मैगवायर वाले स्पाइडरमैन की तीनों मूवी सैम राइमी ने ही डायरेक्ट की है और स्पाइडरमैन 2 में डॉक्टर स्ट्रेंज का जिक्र भी है। इस सीन में जब डॉक ऑक का नामकरण हो रहा होता है तब डॉक्टर स्ट्रेंज नाम सजेस्ट होता है और वो एम्प्लॉय बोलता है कि ऑलरेडी टेकन, जिसका मतलब है कि उनकी दुनिया में डॉक्टर स्ट्रेंज है। तो अब आप बोलोगे नो वे होम में दोनों ही स्पाइडरमैन मना कर रहे थे कि हमारी दुनिया में एवेंजर्स नाम की कोई चीज नहीं है। इसका मतलब ये तो नहीं कि कोई कैरेक्टर अकेला भी नहीं होगा, शायद डॉक्टर स्ट्रेंज उसकी दुनिया में होंगे पर एवेंजर्स कभी असेंबल ही नहीं हुए, क्योंकि उनकी दुनिया में इतनी बड़ी मुसीबत आई ना हो कि अर्थ के सारे सुपर हीरो को एक होना पड़े। तो शायद इस रेफरेंस को यूज करके मल्टीवर्स ऑफ मैडनेस में टॉमी मैगवायर वाला स्पाइडरमैन लाया जा सके, हो सकता है। तो चलिए आगे जाने से पहले मैं आपको बता दूं कि टॉमी मैगवायर के ही सबसे ज्यादा लीक बोलो या र्यूमर बोलो चल रहे थे कि वही मल्टीवर्स ऑफ मैडनेस में आने वाला है। अब बात करते हैं लेगो सेट की, जिसमें हमें सुपीरियर आयरन मैन और प्रोफेसर का टॉय दिखाए गए हैं, जिन्हें सबने आवाज सुनकर ही पहचान लिया था, पर उसमें टॉय हैं तो आएंगे तो वो पक्का। आयरन मैन के भी काफी ज्यादा र्यूमर चल रहे थे, जिसके ऊपर हमने पहले ही बहुत सारी वीडियो बना दी जो कि आई बटन पर सजेस्ट हो रही होगी। तो यार बस अब आज के लिए इतना ही, अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।